Welcome friends, तो चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं class 10th और 12th का एग्जामिनेशन प्रोग्राम आ गया है। तो देख सकते हैं आपका कौन सा दिन में कौन सा सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है, दे दिया गया है। और स्टार्ट आपका 6 फरवरी 2024 से स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए पहले class 10th की बात कर लेते हैं, कौन सा दिन में कौन सा सब्जेक्ट है। तो class 10th का आपका 6 फरवरी 2024 से स्टार्ट होने वाला है और आपका फर्स्ट सीटिंग में एग्ज़ाम होने वाला है। 9:45 से लेके एक बज के पाँच पी एम तक होगा, नौ बज के पैंतालीस ए एम से एक बज के पाँच पी एम तक होगा। और इसमें भी आपका दो सेक्शन में होगा, है ना। नौ बज के पैंतालीस ए एम टू ग्यारह बज के बीस ए एम में आपका ओ आर सीट में होगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, और सब्जेक्टिव का आपका ग्यारह पच्चीस से लेके एक बज के पाँच मिनट तक होगा, है ना। तो देखते चलिए, 6 फरवरी 2024 को आपका I I T and other vocational subject है तो उसका होगा। ओ आर सीट में आपका नौ बज के पैंतालीस मिनट से ग्यारह बज के ग्यारह बजे तक होगा। और सब्जेक्टिव का आपका ग्यारह बज के पाँच मिनट से बारह बज के पैंतीस मिनट तक होने वाला है। नेक्स्ट आपका देख सकते हैं, उसके बाद आपका 7 फरवरी को आपका कॉमर्स होम साइंस यानी कि वाणिज्य और गृह विज्ञान, होम साइंस का होने वाला है और वाणिज्य का होने वाला है। 8 फरवरी 2024 को आपका खड़िया, खोरठा, खोरठा, कुड़माली, नागपुरी, पंचपरगनिया का होने वाला एग्जाम। और 9 फरवरी को आपका अरबी, फारसी, हो, मुंडारी, संथाली, उरांव इसका होगा। 10 फरवरी को आपका दिन शनिवार पड़ता है, इसमें आपका उर्दू होने वाला, बंगला, उड़िया, इसमें से आपका जो सब्जेक्ट है उसका होगा। उसके बाद आपका देख सकते हैं 12 फरवरी 2024 को आपका सोशल साइंस होने वाला, सामाजिक विज्ञान। 13 फरवरी 2024 को आपका म्यूजिक यानी कि संगीत होने वाला है। उसके बाद आपका 16 फरवरी 2024 को आपका फ्राइडे को गणित होने वाला है। उसके बाद आपका 17 को गैप है। उसके बाद फिर 19 को आपका होने वाला है, 19 फरवरी 2024 को आपका हिंदी में आपका कोर ए और कोर बी दोनों का होने वाला है, आप जो रखे उसका होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं उसके बाद 21 को आपका, 20 को गैप है, 21 को आपका साइंस का होने वाला है। उसके बाद 22 भी गैप है, 23 को आपका संस्कृत का होने वाला है। उसके बाद लास्ट आपका 26 फरवरी 2024 यानी कि 26 को आपका इंग्लिश लास्ट होने वाला है।
अब इंटरमीडिएट की बात करते हैं तो इंटरमीडिएट का आपका 6 फरवरी 2024 को आपका वोकेशनल सब्जेक्ट में आई ए, आई सी, आई कॉम तीनों का होने वाला है, है ना। वोकेशनल सब्जेक्ट जो जो रखे हैं उसका होगा। और आपका दो बजे से लेके तीन पैंतालीस, तीन पैंतीस तक होने वाला है ओएमआर सीट वाला। और बुकलेट यानी कि सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा उसमें आपका तीन चालीस से आपका पाँच बीस तक होने वाला है। उसके बाद आप सात फरवरी 2024 का आपका कंपलसरी कोर लैंग्वेज में आई ए का होगा। उसके बाद हिंदी ए, हिंदी बी, मातृभाषा एंड इंग्लिश ए इसका होने वाला है आई ए का। उसके बाद आपका आठ फरवरी 2024 को आपका कंपलसरी कोर लैंग्वेज में आपका I S C, I com है ना, N I A, Hindi A, Hindi B, मातृभाषा, इंग्लिश, म्यूजिक इसका आई के लिए होने वाला है। उसके बाद आपका 9 फरवरी 2024 को आपका इलेक्टिव लैंग्वेज का होगा, कंपलसरी आई के लिए है। और एडिशनल लैंग्वेज में आपका I S C और आई कॉम का होने वाला है। उसके बाद 10 फरवरी 2024 का आपका इकोनॉमिक्स का होने वाला है और इकोनॉमिक्स में आपका I S C और आई कॉम का होने वाला है और एंथ्रोपोलॉजी का आपका आई ए का होने वाला है। और 12 फरवरी 2024 को आपका ज्योग्राफी का आई ए का होने वाला है और कंप्यूटर साइंस I S C और आई कॉम का होने वाला है। 13 फरवरी 2024 का आपका हिस्ट्री का होने वाला है जो कि I S I का है। और 16 फरवरी 2024 का आपका फिजिक्स का होने वाला है I S C के लिए और अकाउंटेंसी आई कॉम के लिए होने वाला है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं 17 फरवरी 2024 आपका इकोनॉमिक्स का होने वाला है आई के लिए। और नेक्स्ट आपका देख सकते हैं 19 फरवरी 2024 इसमें बायोलॉजी का होने वाला है। बायोलॉजी में जूलॉजी और बोटनी जो होता है उसका आईएससी के लिए है। और नेक्स्ट आप देखिए बिजनेस मैथमेटिक्स में आपका आईकॉम के लिए है और सोशोलॉजी आपका आई के लिए है, ये सब्जेक्ट होने वाला है। और 20 फरवरी 2024 का आपका जियोलॉजी यानी आईएससी के लिए है और बिजनेस स्टडीज आईकॉम के लिए है, साइकोलॉजी का आपका आई के लिए है। तो ये सब का होने वाला है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं 21 फरवरी 2024 आपका इसमें मैथमेटिक्स और स्टेटिस्टिक्स का होने वाला है, I A, I S C and I com तीनों तीनों के लिए है। और नेक्स्ट देखिए 22 फरवरी 2024 को आपका फिलोसॉफी का होने वाला है, ये आई के लिए है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं 23 फरवरी 2024 इसमें आपका केमिस्ट्री का होने वाला है आईएससी के लिए, इंटरप्रेन्योरशिप का आपका होने वाला है आईकॉम के लिए, होम साइंस यानी आई के लिए होने वाला है। और लास्ट आपका देख सकते हैं 26 फरवरी 2024 है, इसमें आपका पॉलिटिकल साइंस का होने वाला है आई के लिए है। तो ये है फ्रेंड, तो आप जल्दी से एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन में जुड़ जाइए क्योंकि समय बहुत कम है और अच्छा से अच्छा से प्रिपरेशन कीजिए और अच्छा से अच्छा मार्क उठाइए। तो यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।